तंडिगर में विधान सभा के बाहर आलू के बोरे रखकर बैठे ये इनेलो के विधायक परमिंदर ढूल है जो मात्र 50 रुपे में आलू का भरा ये बोरा बेच रहे हैं बकायदा इसके लिए विधायक जी ने हाथ में ये बोर्ड भी थाम रखा है ताकि विधान सभा में आने वाले तमाम विधायकों और मंत्रियों को आलू का भाव पता लग सके दरसल इनलो विधायक अपने इस अनोखे प्रदर्शन के जरिये सरकार का ध्यान आलू की खेती करने वाले किसान की घटती कमाई की तरफ खीचना चाह रहे हैं जो आज के दिन अपने परिवार का पेट तक नहीं पाल पा रहा है जिसका बड़ा कारण इन दिनों बजार में किसान को आलू की कीमत ना मिल पाना है भी देश का किसान आलू फैकड़े को मजबूर है उसको लागत मुले नि मिल रहा बर्बाद हो चुका है सरकार की तरफ से कोई सहता नि मिल रही ना सरकार सुनिश्चित करा रही है कि किसान को कोड़ स्टोर की अंदर आलू रखने की सुविदा मिले कोड स्टोर वाड़े इंकार कर चुके के हम सुविधा नहीं देंगे इसके पीछे साजी से किसान को मजबूर हो करके मंडी में अनाप शिनाप दाम में फैकना पड़े इनलो विधायक ने यहाँ सरकार पर किसान विरोधी होने का भी आरोप लगाया धूल ने कहा कि बीजेपी सरकार ने अपने चुनावी खोशना पत्र में प्रदेश में स्वामी नाथन आयूक के रिपोर्ट को लागू करने समेत कई बड़े बड़े वाई देखिये थे लेकिन आज सरकार पूरी तरह से अपने वादों को भूले बैठी है कर पाएंगे सुप्रीम कोर्ट ने बार ये कहा कि आप किसान की सुलिष्चित आये एक योजना बनाएं उसमें भी इंकार करके अब सुप्रीम कोर्ट ने जो बढ़ती जो फार्मर सुसाइड है उसके ओपर चिंता गुत करके कहा है इस दोरान इने लो विधायक ने सरकार से परदेश में किसान आमदनी आयोग बनाने की भी मांग की गौर तलब है कि इन दिनों परदेश ही नहीं देश भर में आलू के दाम बुरी तरह से नीचे गिरे हैं हालत ये है कि किसान आलू को जमीन पर फैकने को मजबूर हो रहा है तो वहीं पोपलर और दूसरे फसल के दाम भी पिटे पड़े हैं जिससे किसानों का खर्चा तक नहीं निकल पा रहा जिसको लेकर अपने चुनावी घोशना पत्र में बीजेपी ने ही प्रदेश में स्वामी नातन आयूक की सिफारशों को लागू करने का वादा किया था लेकिन सरकार बनने के बावजूद बीजेपी अब तक अपने वादे को पूरा करने में विफल रही है यही कारण है कि अब विपक्ष ना केवल सदन में बलकि सदन के बाहर सरकार को इस तरह से घेरने का काम कर रहा है अनिल कुमार टोटल न्यूज चंडिगड